Rajasthan में Vidhansabha Chunav लड़ने के लिए Congress के पूर्व सांसद भी लालायित हैं और वे अपनी दावेदारी जता रहे हैं। यही नहीं, कुछ हारे हुए लोकसभा प्रत्याशी भी टिकट मांग रहे हैं। ऐसे में पार्टी के सामने भी उलझन पैदा हो गई है कि किसे उम्मीदवार बनाया जाए। हालांकि पार्टी की ओर से कई स्तर पर सर्वे कराए गए हैं और अलग-अलग पर्यवेक्षकों की रिपोर्ट भी बनाई जा रही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं thinq360 और मैं हूं पूजा। तो चलिए इस वीडियो में बताते हैं कौन वो विधायक हैं जो पहले सांसद रह चुके हैं और अब विधायकी के लिए लालायित हैं। आपको बता दें, Congress पार्टी में जो पूर्व सांसद टिकट मांग रहे हैं उनमें कई केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। वहीं कुछ ऐसे भी हैं जो पार्टी की सर्वोच्च कार्य समिति में रह चुके हैं। माना जा रहा है कि पार्टी इनमें से कई बड़े चेहरों को मैदान में उतारेगी। वहीं कई पूर्व लोकसभा प्रत्याशी भी विधायकी की दावेदारी कर रहे हैं। इनमें प्रमुख नाम है Jyoti Khandewal. Jyoti Khandewal Jaipur से लोकसभा चुनाव लड़ी और अब हवा महल और किशन पोल से दावेदारी जता रही हैं। दूसरे हैं Sanjay Jatav. Sanjay Jatav करौली धौलपुर से चुनाव हार गए थे और फिलहाल बसेड़ी से दावेदारी कर रहे हैं। बता दें, वर्तमान में खिलाड़ी बैरवा बसेड़ी से Congress विधायक हैं। अब नाम आता है Ratan dewasi. ये जालोर सिरोही से लोकसभा चुनाव हार गए थे, अभी रानीवाड़ा से दावेदारी कर रहे हैं। अब बताते हैं किसकी सीट से कौन दावेदारी कर रहा है। Namo Narayan Meena दो बार सांसद और केंद्र में मंत्री रहे, फिलहाल बामनवास सीट से दावेदारी कर रहे हैं। इस सीट पर अभी Congress की इंदिरा मीना विधायक हैं। अगला नाम आता है मानवेंद्र सिंह का। मानवेंद्र सिंह बाड़मेर से सांसद रहे और 2023 के चुनाव में जैसलमेर से दावेदारी कर रहे हैं। इस सीट पर अभी Congress के Rupa ram murawatiya विधायक हैं। रघुवीर मीणा ये उदयपुर से सांसद रहे, कार्य समिति सदस्य भी रहे थे और पूर्व विधायक भी। फिलहाल सलूम्बर से दावेदारी कर रहे हैं। Jitendra Singh Jitendra Singh Alwar से सांसद रहे, केंद्र में मंत्री पद भी संभाला, पूर्व विधायक भी हैं। इस चुनाव में अलवर शहर से जितेंद्र सिंह दावेदारी कर रहे हैं। गोपाल सिंह इडवा राजसमंद से सांसद रहे और दावेदारी कर रहे हैं जैतारण से। Badri jakhar Badri jakhar Pali से सांसद रहे और अब पाली से विधायकी के लिए दावेदारी कर रहे हैं। इस सीट पर पिछली बार Congress ने गठबंधन में एनसीपी के लिए सीट छोड़ी थी। तो ये थी Political update. कल फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।